किसी भी वक्त हो सकती है अर्बिंद केजरिवाल की गिरफतारी शराब गोठाले के बाद दिल्ली जलबोट गोठाले में सीधे सीधे कनेक्टेड है अर्बिंद केजरिवाल और अब बहुत जादा समय सलाकों के बाहर अर्बिंद केजरिवाल के लिए बचा रहनी गया है बार-बार आमादमी पार्टी यह जो पूछती है कि अर्बिंद केजरिवाल को एडी का समन किस आधार पर बेजा गया है किस आधार पर उन्हें पूचताच के लिए बुलाये गिया है, मुख्या अभ्यूक्त के तौर पर उन्हें बुलाये जा रहा है, मुख्यमंद्री के तौर पर दिल्ली के बुलाये जा रहा है, आबाद्मी पार्टी के संयोजग के तौर पर बुलाये जा रहा है, तबूत, CBI और ED के पास हैं लेकिन दिल्ली जलबोट गोटाले में सीधा सीधा connection अरविंद केजरिवाल का सामने आ चुका है, On Record सामने आ चुका है, तफसील से आपको बताऊंगे अरविंद केजरिवाल कैसे दिल्ली जलबोट मामले में सीधे आरोपी बनाए गए हैं और कैस इसे उनकी गिरवतारी हो सकती और इन सब के माइने क्या हैं लेकिन उसके पहले न्यूज एथीन इंडिया के यूट्यूब चैनल को अगर अभी तक आपने सब्स्राइब नहीं किया है तो इसे पहले सब्स्राइब कीज़ें दिल्ली जलबोट गोटाला अब रिश्वत में जो पैसा लिया गया उसका इस्तिमाल ये का जा रहा है कि आम आद्मी पार्टी के लिए किया गया और आम आद्मी पार्टी के सयोजक कौन है अर्विंद केजरिवाल तो सीधे सीधे अर्विंद केजरिवाल इस मामले से जुड़े हुए हैं सवाल जवाब के लिए टेंडर निकाला गया था चार कंपनियों ने अपलाई किया था और एक कंपनी को यह टेंडर दे दिया गया ठेका उन्हें दे दिया गया लेकिन यह काज आ रहा है कि वह जो एक कंपनी को टेंडर दिया गया वह इसके लिए एलिजिबल ही नहीं थी अब जो कंपनी का नाम है वो भी यहाँ पर मैं आपको बता देती हूं कंपनी का नाम है NKG Infrastructure Limited 38 करोड का इसे ठेका दिया गया और यह जो ठेका मिला था यह Electromagnetic Flow Meter के Installation Supply और उसकी टेस्टिंग का ठेका दिया गया था अब दो बात है पहले तो 38 करोड का ठेका दिया गया कहा यह जा रहा है कि कंपनी इसके लिए eligible ही नहीं थी दूसरी बात 38 करोड रुपे जो दिये गए ठेका यह बहुत जादा था जिस काम के लिए दिया गया था वो कंपनी इस काम को करने के लिए eligible नहीं थी बाकाइदा इस बात को दिल्ली जलबोट के अधिकारियों ने कागज़ों पर लिखा है और मना किया गया कि यह टेंडर इस कंपनी को नहीं दिया जाना चाहिए फिर एक पूरा खेल रचा गया ताकि इस कंपनी को टेंडर दिया जा सके आधिकारियों की इसमें मिली भगत थी और 38 करोड का टेंडर दे दिया गया अब इस कंपनी ने जो खर्च किया जिस काम के लिए उसको कॉंट्राक मिला था मातर 17 करोड बचे कितने 21 करोड अब इन 21 करोड रुपे के फर्जी कागज तयार किया गया और उन्हें लगाए गया खर्च किया ने गया था काम के लिए पैसा लेकिन फर्जी कागज लगा कर रिसीट बना कर उस पैसे को ले लिया गया अब ये जो 21 करोड रुपया जादा लिया गया था कमपनी की तरफ से उसे दूसरे जर्ये से आमादवी पार्टी को दिया गया और इस बाबत पूरी डीटेल की कैसे कमपनी को ठेका नहीं दिया जाना चाहिए, उसे डोग दिया जाना चाहिए, कैसे कमपनी एलिजबल नहीं ह है कैसे उसे eligible दर्शाया गया यह सारी चीज़ें on paper मौजूद हैं अब यह का जा रहा है कि जो ड्रिश्वत दी गई मतलब 21 करोड रुपे बचे उसी में से पैसा ड्रिश्वत की तौर पर दिया गया और उसका इस्तेमाल हुआ आमाद्मी पार्टी के लिए तो आमाद्मी पार्टी के जो संयोजक हैं वो हैं अर्बिंद केजरिवाल तो जब आप दिल्ली जलबोट के अधक्ष भी हैं आफी के सिगनेचर से ठेका दिया गया होगा और फिर जो ड्रिश्वत ली गई वो भी आफी की पार्टी के लिए लिए जिसके आप संयोजक हैं तो ये तो आप समझ गये होंगे कि क्यों एडी की तरफ से समंज जारी किया गया अर्बिंद केजरिवाल को तो सीधा सीधा मनी लॉंडरिंग का केस यहां पर इडी की तरफ से अरविंद केजरिवाल के ऊपर बनाया गया है इसके अलावा जगदीश कुमार अरोडा जो की मुख्या आरोपी है यह उस वक्त चीफ इंजिनियर थे दिल्ली जल बोर्ड में उनकी गिरफतारी हो चुकी है आने लगरवाल यह एडी के शिकंजे में यह एंकेजी इंफ्रा एक दूसरी कंपनी है जो इस कंपनी को मदद कर रही थी उसको देखने वाले हैं तो यही जो पूरा घटना घ्रम घटा है कि कैसे एक आयोग यह कंपनी को दिया गया पहले तो ठेका और फिर उसके बाद रुपे का ठेका दिया गया बचे वे रुपे को रिश्वत के तौर पर लिया गया और उसको आमाद्वी पार्टी के लिए लगाया गया यह सारे सवाल पूछने अर्विंद केजरिवाल से एडी को कि भाई आपको पता था मना किया गया इस कंपनी को ठेका मत दो सवाब देना है आमाद्वी पार्टी खूद यह कह रही है आतिशी की तरफ से जब प्रेस कॉंफरेंस की गई तो उनकी तरफ से इस शब्द का इस्तिमाल किया गया बैक अप प्लान की बीजेपी अर्विंद केजरिवाल की गिरफतारी के लिए ब्लाक बैक अप प्लान के तौर पर यह दिल्ली जलबोट घोटाले को लेकर सामने आई है तो आतिशी भी समझ रही है आमाद्मी पार्टी भी समझ रही है कि यह जो गोटाला अब इसमें अर्विंद केजरिवाल का बचना बड़ा मुश्किल है अब बस उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है देखना है और किन-किन जगों पर उनकी सनलिप्तता हो सकती है आमाद्मी पार्टी बीजेपी के उपर जो आरूप लगा रही है कि जूटे केस में फसाया जा रहा है अद्विंद केजरिवाल को क्या आप उससे सहमत हैं कॉमें सेक्शन में बताइए झाल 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 झाल